हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Digital Tyari चैनल पे। मैं श्रेयांश कोठारी लेके आया हूं दोस्तों आपकी फेवरेट किताब Essential English Grammar और Essential English Grammar by Raymond Murphy बराबर हम लोग कर रहे हैं दोस्तों। एवरी डे एक वीडियो आ रहा है, एक वीडियो के अंदर कंप्लीट थ्योरी और कंप्लीट एक्सरसाइज। कहां मिलेगी ऐसी चीजें दोस्तों? थ्योरी पढ़ो, एक्सरसाइज करो, थ्योरी पढ़ो, एक्सरसाइज करो। कोशिश रहे आपकी कि चीजें नंबर वाइज चलती जाएं, वन पहले, टू बाद में, थ्री बाद में, फोर बाद में, आगे चलती जाएं। लेकिन किसी भी दिन किसी वीडियो को उठाया, थ्योरी पढ़ा, एक्सरसाइज किया, काम खत्म। मजा ही आ जा रहा है दोस्तों, बहुत ही शानदार तरीके से। आपका जो प्रेम है, आपका जो स्नेह है ना, वो लगातार बना रहे, बस मैं यही चाहता हूं दोस्तों। चैप्टर नंबर 82 पे पहुंच चुके हैं हम, धीरे धीरे आगे बढ़ते जा रहे हैं हम, बहुत जल्दी कंप्लीशन के नजदीक आ चुके हैं और कुछ दिन में कंप्लीट भी हो जाएगी। जैसे ये किताब कंप्लीट होगी, कुछ और नई बेहतर किताब करेंगे हम दोस्तों। कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप करते रहिएगा कि और कौन सी ऐसी बुक्स आप चाहते हैं, अंग्रेजी की, रीजनिंग की या मैथ्स की, जो आप चाहते हैं हमारे चैनल पे जरूर आए। मजा आ जाएगा दोस्तों, बस आप लगातार चलते चले जाइए। दोस्तों मैं लिए चलता हूं आपको next, I think yes, next हम बात करते हैं अ लॉट, मच और मैनी के बारे में। देखें ये क्या कहना चाह रहा है, जरा ध्यान से देखिए। बहुत सारा पैसा है, अ लॉट ऑफ मनी। कम सा पैसा नजर आ रहा है, नॉट मच मनी। इसी तरीके से बहुत सारी किताबें हैं तो अ लॉट ऑफ बुक्स, और अगर बहुत सारी नहीं है तो नॉट मैनी बुक्स। क्या ये बात समझ आ गई? ये फ्रेजेस समझ आ गए? बहुत सारा कहा यहां मैंने और बहुत सारी कहा मैंने। आपको समझना था कि जहां मैंने काउंट किया वहां मैनी लगाया, जहां मैंने काउंट नहीं किया, अनकाउंटेबल थी, वहां पे मैंने मच लगाया। अभी अच्छे से एक्सप्लेन कर देते हैं दोस्तों आपके सामने। देखिए, much plus uncountable noun, very very important. अगर आपको अनकाउंटेबल नाउन का प्रयोग करना है, मच का प्रयोग करें। जैसे did you buy much food, क्या तुमने बहुत सारा पैसा खाना खरीदा है? We haven't got much luggage, हमारे पास बहुत ज्यादा लगेज नहीं है, not much. How much money do you want, कितना पैसा चाहिए? दोस्तों ये भी अनकाउंटेबल है, ये भी अनकाउंटेबल है, ये भी अनकाउंटेबल है, मनी अनकाउंटेबल है। Have you got any money, कोई भी पैसा है तुम्हारे पास? I got some but not much. तो हमने देखा मच का प्रयोग वहां करते हैं जहां अनकाउंटेबल नाउन है। अगर हमें मैनी का प्रयोग करना है बॉस, तो हमें क्या करना होगा? पहली चीज, मैनी के बाद प्लूरल नाउन आएगा, काउंटेबल में भी प्लूरल वाला ही, सिंगुलर तो नहीं आ सकता, ये तो क्लियर होगा आपको। भाई did you buy many books, बहुत सारी बुक्स खरीदी क्या? We don't know many people, बहुत सारे लोगों को हम नहीं जानते हैं। हाउ मेनी फोटोग्राफ्स, कितने फोटोग्राफ तुमको तुमने लिए? Did you take any photograph, क्या तुम लिए? नॉट मैनी, ज्यादा नहीं।
तो दोस्तों जल्दबाजी में मैंने करवाया, आपको समझाया, क्योंकि वो समझाने लायक था ही नहीं। मच का प्रयोग वहां करें जहां उसके बाद अनकाउंटेबल नाउन है, एग्जाम्पल मैंने दिखाया आपको। मैनी का प्रयोग वहां करें जहां बाद में काउंटेबल है, और काउंटेबल में भी प्लूरल है। जहां प्लूरल होगा मैनी आएगा, जहां अनकाउंटेबल होगा वहां मच आ जाएगा। ये दो चीजों का ध्यान रखें, बोलते वक्त सावधानी रखें। कई लोग बोलते हैं साहब मच अनकाउंटेबल है, मैनी काउंटेबल है। बॉस काउंटेबल अनकाउंटेबल नाउन होते हैं, ये दोनों एडजेक्टिव हैं। मच भी एडजेक्टिव है, मैनी भी एडजेक्टिव है। एडजेक्टिव के बाद में नाउन लगता है, इस बात का विशेष ध्यान रखें। चलिए आगे समझें, हम समझने की कोशिश करें हम। A lot of, a lot of हमेशा आता है ऑल टाइप्स ऑफ नाउन, हर नाउन के लिए आ जाता है। We bought a lot of food, uncountable आ गया। Paula hasn't got a lot of free time, uncountable के लिए आ गया। आगे देखिए वहां भी कुछ एग्जाम्पल दे रखे हैं, ध्यान से देखें। We bought a lot of books, countable आ गया। Did they ask you a lot of questions, countable आ गया। So a lot of countable के लिए भी आ सकता है और अनकाउंटेबल के लिए भी आ सकता है। कुछ और नीचे दे रखा है नोट करने वाली बातें, जरा ध्यान से देखें। Note that we say there is a lot of, is क्यों आया? क्योंकि सिंगुलर वर्ब लगाना है अनकाउंटेबल के लिए। फूड, मनी, वाटर, अनकाउंटेबल के लिए सिंगुलर वर्ब लगाएंगे। और काउंटेबल अगर हो गया, प्लूरल अगर हो गया तो क्या लगाएंगे बॉस? यहां पे लगाएंगे are. A lot of trees, a lot of shops, a lot of people, a lot of people speak, plural आया है, नॉट स्पीक्स। तो हमने देखा दोस्तों a lot of singular plural दोनों के लिए आता है। एक्चुअली ऐसा नहीं कहना चाहिए, प्लूरल और अनकाउंटेबल दोनों के लिए आता है, सिंगुलर के लिए तो आ नहीं सकता। जब भी अ लॉट ऑफ आएगा प्लूरल ही होगा या फिर अनकाउंटेबल ही होगा। जहां अनकाउंटेबल के लिए आया हेल्पिंग वर्ब सिंगुलर वाली लोगे, जहां प्लूरल के लिए आएगा वहां प्लूरल ही लोगे। ये सारी चीजें दोस्तों एक एक करके मैं समझा रहा हूं, इसी चैनल पे हमारे साथ बने रहिए Digital Tyari पे। चलिए दोस्तों आगे लिए चलता हूं थ्योरी का और कुछ पार्ट। यहां पे हम क्या कह रहे हैं, we use much in questions and negative. Very very important दोस्तों, मच का प्रयोग होगा कहां? क्वेश्चंस में और नेगेटिव में ज्यादातर होगा, नॉट यूजुअली इन पॉजिटिव। हमें पॉजिटिव में उसे अवॉइड करना है। मच का प्रयोग पॉजिटिव सेंटेंसेस में कम आएगा, नहीं आएगा ऐसे समझें। नेगेटिव में आएगा, नेगेटिव में आएगा क्वेश्चन यानी इंटेरोगेटिव में आएगा। कैसे दोस्तों समझते हैं? डू यू ड्रिंक मच कॉफी क्वेश्चन है, a lot of coffee question है, चलेगा। I don't drink much coffee, a lot of coffee, दोनों चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, नेगेटिव में और इंटेरोगेटिव में। I drink a lot of coffee, यहां हमने पॉजिटिव सेंटेंस किया भैया, मच का प्रयोग नहीं किया। सेंटेंस अगर पॉजिटिव है तो मच नहीं लगाया। Do you drink much coffee, question है, चलेगा। यस अ लॉट पॉजिटिव है, नॉट मच, मच नहीं लगाएंगे फिर वहां पे हम अ लॉट लगा के छोड़ देंगे। इसी प्रकार से कुछ और देखिए दोस्तों, यूज मैनी या अ लॉट ऑफ जो है हर तरह के सेंटेंस में आ सकता है। मच का प्रयोग नेगेटिव में अवॉइड करना है, मैनी का करने की जरूरत नहीं है, मैनी हर तरह के उसमें आ सकता है। हैव यू गॉट इंटेरोगेटिव, देखिएगा क्वेश्चन है ये, have you got many friends, a lot of friends, दोनों चलेगा। We haven't got many friends, a lot of friends, दोनों चलेगा। We have got many friends, a lot of friends, दोनों चलेगा। सो मैनी और a lot of positive, negative, interrogative तीनों प्रकार में देख लिए, लेकिन मच को अवॉइड करना है पॉजिटिव वाक्यों में। जो जो छोटे छोटे नियम है दोस्तों, बस कॉपी में लिखते चले जाइए। इस किताब में दोस्तों एग्जाम्पल्स बहुत सारे हैं, एक्सरसाइजेस बहुत सारी हैं और थ्योरी को समझाने का टू द पॉइंट तरीका है, बस इसी किताब को इसलिए मैं करवा रहा हूं। आगे देखते हैं दोस्तों, लास्ट चीज जो इसमें बता रखी है, आप मच या अ लॉट को विदाउट नाउन के साथ भी, विदाउट नाउन, नाउन नहीं है तो भी प्रयोग कर सकते हो। Diana spoke to me, Diana ने मुझसे बात करी बट बहुत ज्यादा नहीं, डिडंट से मच, मच आगे कुछ लगाने की जरूरत नहीं, मच खत्म हो गया, अकेला विदाउट अ नाउन काम आ गया। Do you watch TV much, बहुत सारी टीवी देखते हो क्या? नॉट मच, ज्यादा नहीं। वी लाइक फिल्म्स, हम फिल्म देखते हैं, so we go to the cinema a lot, a lot आगे छोड़ दिया हमने। I don't like him very much, तो हमने देखा थैंक यू वेरी मच तो बोलते ही हैं आप लोग, बिना नाउन के भी इनका प्रयोग हो सकता है। थ्योरी का पार्ट देखा दोस्तों हमने। चलो दोस्तों चलते हैं एक्सरसाइज की ओर। एक्सरसाइज हम यहां करेंगे, बहुत सिंपल सी एक्सरसाइज है दोस्तों। पहली वाली एक्सरसाइज है जिसमें आपको मच या मैनी का प्रयोग करना है। दोस्तों मुझे लगता है ये होमवर्क दे देना चाहिए, लेकिन फिर भी मैं आपको बता देता हूं, बहुत ज्यादा टफ तो नहीं लग रही मुझे। ध्यान से देखेगा, देर आरंट, अब मुझे बताइए जरा होटल्स लिखा है, मैं तो क्लियर बता दूं दोस्तों, अगर प्लूरल लिखा हो ना तो मैनी लगा देना और सिंगुलर हो तो मच लगा देना, बस सिंपल सा काम करना। यूं कहते हैं प्लूरल हो तो मैनी लगा देना और सही तो है अनकाउंटेबल हो तो सिंगुलर लगा देना, यानी मच लगा देना। यहां पे होटल्स नजर आ रही हैं, मैंने मैनी लगा दिया, बहुत सिंपल काम किया भाई। बहुत सारे कमरे नहीं है इस टाउन में, इस होटल्स में बहुत सारे, इस टाउन में बहुत सारे होटल्स नहीं है। We haven't got much petrol, भैया ज्यादा पेट्रोल नहीं नहीं हमारे पास। वर देयर मेनी, अब आपको बताओ कितना आसान है। पीपल आया मैनी लगाया, पेट्रोल आया मच लगाया, होटल्स आया मैनी लगाया, कुछ करना ही तो नहीं है यार इस एक्सरसाइज में, बताओ करना क्या है यार। चलो यहां देखते हैं, यहां क्या दे रखा है, स्टूडेंट्स दे रखा है। बताओ did many students fail the examination, क्या कई सारे विद्यार्थी फेल हुए एग्जामिनेशन में?
Paula hasn't got much money, Paula के बाद बहुत सारा पैसा नहीं है। I wasn't very hungry, मैं तो भैया बहुत ज्यादा हंग्री, भूखा नहीं था। I did not eat much, मैंने ज्यादा खाना नहीं खाया। क्या ये बात समझ आ रही है? I haven't seen George, मैंने तो जॉर्ज देखा ही नहीं है बहुत वर्षों से, मेनी ईयर्स। मैंने क्या किया दोस्तों, बस इतना सा नोट किया, आगे अगर प्लूरल है तो मैनी लगाया, आगे अगर अनकाउंटेबल है तो मच लगाया। इससे ज्यादा करना भी कहां है बताओ कुछ। आगे चलते हैं, इसी एक्सरसाइज का एक और पार्ट है दोस्तों, हाउ मच हाउ मैनी करना है। मैं इसे अब नहीं करूंगा, अब मैं आपको होमवर्क दूंगा। मैं कुछ भी नहीं कर रहा हूं, चार क्वेश्चन तो यार आप होमवर्क कर ही सकते हो। बस आप देखिएगा, पीपल यानी लोग यानी प्लूरल, मिल्क यानी अनकाउंटेबल, ब्रेड यानी अनकाउंटेबल, प्लेयर्स यानी प्लूरल। मैंने बता दिया है, अपनी तरफ से हिंट दे दी है। अब आपका आंसर मैं चाहूंगा क्वेश्चन नंबर 9, 10, 11, 12 का, जो इस कमेंट बॉक्स में आप करने वाले हैं। दोस्तों होमवर्क जरूर करिए, मैं बार-बार इस बात पे प्रेशराइज करता हूं, होमवर्क करेंगे। मैं पिछले कई एक्सरसाइजेस से होमवर्क दिए जा रहा हूं दोस्तों, होमवर्क जरूर करिए। अब आ जाते हैं हम नेक्स्ट एक्सरसाइज पे। एक्सरसाइज नंबर सेकंड क्या कह रही है दोस्तों, I don't read very much, मैं बहुत ज्यादा नहीं पढ़ता हूं। I haven't got many books, भैया किताबें ही नहीं होंगी तो कैसे पढ़ूंगा मैं, सीधी सी बात है। मैनी क्यों आया? क्योंकि प्लूरल के लिए आया। क्विक, जल्दी करो, वी मस्ट हरी, हमें जल्दी करना है। वी हैवंट गॉट, अब टाइम नहीं है हमारे पास, जल्दी कर रहे हैं, अनकाउंटेबल है। We haven't got much time, हमारे पास समय नहीं है, समझ कर रखिएगा आप लोग। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, do you travel a lot, क्या तुम बहुत ज्यादा ट्रैवल करते हो? Have you been to many countries, क्या तुम बहुत सारी कंट्रीज में जा चुके हो? तो हमने क्या किया दोस्तों, हमने कुछ भी नहीं किया। हमने जहां पे कंट्रीज लगाया वहां आपको रीजन के साथ कि भैया यहां प्लूरल है तो कंट्रीज लगा दो, प्लूरल है तो मैनी लगा दो। बहुत इजी हो गया काम हमारा। Tina hasn't lived here very long, Tina यहां पे बहुत लंबे समय से नहीं रही। सो she doesn't know, बहुत सारे लोगों को जानती नहीं है। She doesn't know many people, बहुत सारे लोगों को नहीं जानती है। पीपल अपने आप में प्लूरल है, मैनी लग जाएगा। प्लूरल है तो मैनी, बाकी जगह मच। करना ही क्या है इस एक्सरसाइज में, बस आप चलते चले जाइए लगातार दोस्तों। Have you got dash, no only this bag, बहुत सारा लगेज तो नहीं है तुम्हारे पास। मच लगेज क्यों लगाया भाई, मच लगेज? लगेज काउंटेबल नहीं है, अगर आपको याद हो तो पहले हम पढ़ चुके हैं ये बात। लगेज अनकाउंटेबल के रूप में आएगा, मच का प्रयोग करेंगे। I know Paris very well, Paris तो मैं बहुत अच्छे से जानता हूं। I have been there, बहुत सारी बार। यहां टाइम्स लिखा हुआ है, ध्यान से अगर आपने पढ़ा हो, टाइम्स का मतलब होता है बार, फ्रीक्वेंसी कितनी बार, बहुत सारी बार मैं वहां पे गया हूं, बहुत सारी बार। क्या यह बात समझ आ गई दोस्तों? तो इसी तरीके से बस आप लगातार बने रहिए और चलते रहिए। चलता हूं दोस्तों सीधा आगे की ओर। यहां पे आ जाता है 82.3 एक्सरसाइज हमारी।
Complete the sentences with a lot of one of these. A lot of का प्रयोग करना है आपको। मुझे नहीं लगता बहुत ज्यादा टफ होगी ये एक्सरसाइज आप लोगों के लिए। आई लाइक रीडिंग, मेरे को तो बहुत सारी रीडिंग पसंद है। I have lot of books, बहुत सारी किताबें। We enjoyed our visit to museum, हम म्यूजियम बहुत ज्यादा खुश हुए वहां जाके। क्यों? We saw a lot of interesting things, बहुत ज्यादा रोचक चीजें देखोगे तभी तो आपने एंजॉय किया होगा। म्यूजियम में वैसे ही बहुत सारी रोचक चीजें मिलती हैं, a lot of interesting things. This road is very dangerous, यह, यह जो रोड है, सड़क है ना, बहुत डेंजरस है। There are a lot of accidents, a lot of accidents का मतलब बहुत सारे एक्सीडेंट होते हैं यहाँ पे। We enjoyed our holiday, हम तो बहुत ही एंजॉय किए। We had a lot of fun, हमने बहुत ज्यादा मस्ती करी, मजा करा, खूब सारा फन यानी मजा। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, we had a lot of fun. हमने कुछ नहीं करना था, अ लॉट ऑफ का प्रयोग करना था, सही शब्द का प्रयोग करना था, दैट्स इट। एक और क्वेश्चन देखिए, I took, it took me a long time to drive here, भैया बहुत समय लगा यहां आने में, क्यों? There was a lot of traffic, बहुत सारा ट्रैफिक था। नोट किया हो दोस्तों आपने, प्लूरल हो तो भी अ लॉट ऑफ लगाया, अनकाउंटेबल हो तो भी अ लॉट ऑफ लगाया। यही तो खास बात है इस अ लॉट ऑफ शब्द की। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नेक्स्ट बात करते हैं। यहां पे आपको देखना है मच का प्रयोग नेचुरल कहां नहीं है, जहां है वहां ओके, जहां नहीं है वहां अ लॉट ऑफ। मेरी बात समझिएगा, मच का प्रयोग जहां ओके है वहां ओके लिख दो, जहां नहीं है वहां अ लॉट ऑफ लगा दो। जैसे I drink a lot of tea, क्यों दोस्तों? मैंने कहा था पॉजिटिव सेंस में मच का प्रयोग नहीं करेंगे, नेगेटिव या interrogative. It was a cold winter, we had a lot of snow. A lot of, क्योंकि पॉजिटिव है दोस्तों, अ लॉट ऑफ स्नो, बहुत सिंपल भाषा में बता रहा हूं आपको। There wasn't much snow, wasn't आ गया, नेगेटिव आ गया, मच लगाओ, मुझे आपत्ति नहीं, आपको भी नहीं होनी चाहिए। It cost a lot of money, positive sentence है, बहुत सारा पैसा लगता है भैया वर्ल्ड में घूमने के लिए, a lot of money. We had a cheap holiday, बहुत ही सस्ता हॉलिडे था। It did not, did not, negative, negative में मत चलेगा, नेगेटिव में मत चलेगा, पॉजिटिव में अ लॉट ऑफ आ जाएगा। डू यू नो, क्या तुम जानते हो a lot about computer, a lot क्यों लगाया मैंने, पॉजिटिव है। वैसे यहां पे मच भी चलेगा, क्यों दोस्तों? इंटेरोगेटिव में मच भी चलता है, अ लॉट भी चलता है, मच भी चलता है, ओके है, तो इसको मैं ओके कहता हूं भाई। हैव यू गॉट, अब हैव आ गया, कोई दिक्कत नहीं है, यहां नहीं आएगा क्योंकि ये जो आंसर है ये पॉजिटिव आंसर है, ये ना तो इंटेरोगेटिव की श्रेणी है और ना ही नेगेटिव की श्रेणी है, ये तो पॉजिटिव है। पॉजिटिव वाले में अ लॉट लगाना है, ये जरूर ध्यान रखें दोस्तों। और थोड़ा सा आगे बढ़ें, आखिरी एक्सरसाइज की ओर चलते हैं हम लोग। आखिरी में क्या कह रहा है, write the sentence about these people, much या अ लॉट का प्रयोग करना है। ध्यान से देखिएगा, Jim loves movie, Jim's को मूवी पसंद है। He goes to a lot of, देखो वो he goes to the cinema a lot. ध्यान से अगर हम देखें, he goes to the cinema a lot, हमने यहां पे वो वाला करना है जहां पे वर्ड आखिरी में आ जाएगा, उसके बाद नाउन लगाने की जरूरत नहीं है। तो he goes to cinema a lot. ध्यान से देखेगा, Linda thinks TV is boring, Linda को लगता है टीवी बोरिंग है। She doesn't watch TV much, negative है much, she doesn't watch TV much. Tina is a good tennis player, Tina बहुत अच्छी टेनिस प्लेयर है। She plays tennis a lot, she plays tennis a lot, बस लास्ट में अ लॉट लगा के छोड़ना है। Martin doesn't like driving, Martin को नहीं पसंद है। He doesn't use his car much, negative है तो he doesn't use his car much आ जाएगा। Paul spends most of the time at home, Paul जो है वो पूरा समय जो है घर पे ही रहता है, तो नेगेटिव बनाना है। He doesn't go out much, he doesn't go out much, doesn't लगा दिया ही के लिए, मच लगा दिया नेगेटिव के लिए। आखिरी, Sue has been all over the world, पूरी दुनिया घूम चुकी है। She travels a lot, she travels a lot. तो आपने देखा दोस्तों किस तरीके से मैंने आपको much, a lot of, not much, इन सब की चीजें हमने देखी। नेगेटिव, इंटेरोगेटिव, पॉजिटिव कहां क्या लगा सकते हैं, मैनी कहां लगाते हैं, विदाउट नाउन क्या होता है, सारी चीजें हमने पढ़ी। और दोस्तों इतनी प्यारी किताब है, बस आप कंटिन्यू करिएगा, कोई भी चीज में ब्रेक मत लीजिएगा। लगातार हम भी बने हैं, आप भी हमारे साथ बने रहिए इसी चैनल पे जिसका नाम है Digital Tyari। Thank you.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.